हर किसी को excited करता है व्याग्रा का नाम सुनना कि व्याग्रा लेते ही क्या हो जाएगा और मैं बहुत satisfy हो जाओगा और बहुत मज़ा आ जाएगा कब लेनी जए कितनी लेनी चाहिए बहुत लोगों को साइड एफेक्स नहीं पता होता, कितनी डोस इंपॉर्टेंट है नहीं पता होता, आज सब के बारे में बात करूंगी, नमश्कार में हूँ, डॉक्टर नेहा मैता, मैं एक सेक्स गांस करूँ हूँ, अपनी हर वीडियो कि मादम से sex से जुड़ी से ही जानकारी अब तक पहुंचाने की कोशिश करती हूं, आज मैं बात करने वाली हूं sex pills के बारे में, प्यार की गोली के बारे में, कितनी effective, कितनी लेनी ज़े, क्या side effect हैं, होए तो क्या करें, कब लें, किस partner के साथ लें, डीटेल में बताने वाली हूं सारी सच्चाई और सही डोसर क्या करना है इस वीडियो को अंतक देखना है मुझे पता आप देखने वाले हैं अंतक देखना है अपने एडलीस मेल फ्रेंड्स में इसको शेर करें ताकि अगर वो इस डाउट में है तो उनका ये डाउट क्लियर हो जाए साथ साथ इस चानल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले तो चली मैं बात कर रही थी व्यागरा, सेक्स टाबलेट, सेक्स पिल्स के बारे में सबसे भेले से समझने की कोशिश करें कि ये पिल्स आपके lower blood flow को बढ़ाती है मतलब आपके penis के आसपास के blood flow को बढ़ाएंगी ताकि एकदम से erection आए और erection आते ही वो erection लंबे समय तक तिके ये आपका व्यागरा आपकी जो ये टाबलेट्स हैं वो करती है साथ साथ यह आपका stamina भी बढ़ाती है ताकि आपका time भी बढ़े और आपका erection भी लंबे समय तक रहे यह tablets एक temporary method है जिससे आप अपने time और erection को बढ़ा सकते हैं Vyagra बहुत सारे side effects भी लाती है जैसे sun में दर्धोना, माता, भनाना या फिर आपको ऐसा लग सकता है कि मेरे को बहुत जादा मेरा BP बढ़ता जा रहा है यह शरीम में गर्मी पैदा हो रही है, nausea, vomiting आने की feeling हो सकती है और यह feeling आने वाले दो दिन तक continue रह सकती है, person to person यह फरक करती है कितनी लेनी जाहिए अगर मैं dose की बात करूँ तो 18-15 साल का आदमी maximum 100 mg की व्यागरा को ले सकता है लेकिन अगर आप इस से जादा बिना डॉक्टर की recommendation के ले रहे हैं तो I'm sorry आपको बहुत जादा side effect देखने को मिल सकते हैं अब मैं बात करूँ कि आप young हो और पहली बार try कर रहे हो तो हमेशा समझो कि minimum से minimum व्यागरा को लेंगे तो that will be fine क्योंकि आपको उसे experiment करना होगा कि वह आपकी body के साथ कैसी जाती है Researches के अनुसार partner से 4 पूरुषों को व्यागरा असर करती है अगर लेने के बाद भी आपको असर नहीं कर रही है तो आपको समझना है कि आपको शायद एक doctor से मिलने की जरूरत है कई doctors जब आप अपनी consultation के लिए जाएंगे तो आपको व्यागरा prescription में देते हैं ये sildana filter, dalfil, avanfil, maybe ऐसी tablets के salts को आपको लिख के देंगे तो आपको doctor के dose के हिसाब से ही लेनी है बहुत से लोग क्या करते हैं कि एक व्यागरा ने असर नहीं किया तो एक और खा लेते हैं which is a big no-no तीसी चीज़ों समझने की जरूरत है कि व्यागरा routine में आपने नहीं लेनी है routine में व्यागरा लेने से धीरे धीरे आपको side effects बढ़ेंगे और वो असर भी नहीं करेगा मेरे पास यसे कितने लोग हैं जो यह बोलते हैं कि हमने पिछले 2 महीने 3 महीने खाई अच्छा असर रहा लेकिन अभी असर ही नहीं करती क्यों क्योंकि आपने इसको regular अपने dose में बना लिया कोशिश करें कि जब आप अपने partner की बहुत जादा intimate हो रहे हैं और आपको आज अच्छा perform करना है तो definitely आप इससे spice up कर सकते हैं साल 6 महीने में एक पिल को introduce करने में कोई problem नहीं है लेकिन अगर आप इसको रोज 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 हफते में 3 बार महीने में 3 बार यूज कर रहे हैं इस बिग नो-नो हाँ अगर आपको कोई problem है लंबे समय से और आपका registered doctor आपको वो देता है तो उसकी dose को monitor करके देगा और उसके साथ ऐसे बहुत सारे salts देगा कि आपको problem नहीं आएगी usually ये medication treatment के कुछ समय तक ही दी जाती है और धीरे धीरे इसके doses को बहुत lower करके taper down किया जाता है initially अगर ये दिया जा रहा है तो you can try it otherwise अगर आप खुछ से अपने interest के लिए और अपने spark के लिए ले रहे हैं तो please इसके dose को monitor करके महीने में हफते में कम ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए कितना समय तक इसका असर रहता है सबसे पहले समझे कि कुछ टाबलेट्स दो से तीन घंटे पांच घंटे तक maximum रहती है जबकि कुछ ऐसी व्यागराज है जैसे टडाल फिल वो 36 आवर्स तक भी आपको erection देती है मतब अगली सुबा भी शाद आपको ऐसा लगेगा कि मुझे erection हो रहा है कितना समय ये लेती है action करने के लिए 30 मिनट से 2 आवर्स ऐसा नहीं है कि जैसे आपने खाई अब बलकुल तयार हो गए है that is not possible धीरे धीरे action होगा और आपका erection बढ़ेगा लेकिन अगर आप अपने का ध्यान रखेंगे व्याग्रा खाने के बाद बहुत जरूरी है सबसे पहले बहुत ज़्यादा heavy खाना अपने नहीं खाना है व्याग्रा के बाद आपने alcohol भी नहीं लेना है अगर आप diabetic है BP जादा है कुछ chronic problem है तो please व्याग्रा का सेवन ना करें तो आप समझ गए होंग definitely but more than दोस इस की बस मैं दो खालू तीन खालू is not at all right आशा करती हूं मैंने डीटेल में सब कुछ समझाया है बने रहे जुड़े रहे हैं बहुत ज़़ी एक और वीडियो को topic है आप चाहते हैं कि मैं comment section में बात करूँ प्लीज उसे लिख दीजे मैं definitely उसे वीडियो लेकर आऊंगी कोई doubt है कुछ discuss करना चाहते हैं मेरा instagram और facebook handle dr.neha official आपके लिए हमीशा खुला है मेरे दोनों नए चानल loveology सीखो और psychology सीखो जो दोनों mental health और sexual health के बारे में बात करते हैं उन वीडियो को उन चानल को ज़रूर आप subscribe करें यह मेरा में चानल डॉक्टर नेहा मैता यहां पर अपना प्यार देना नहीं भूले बहुत जल्दी एक और वीडियो लेकर मैं हासर होती हूँ